Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज देखिए दो कलर में बहुत ही प्यारी सी फ्लावर वाली बुनाई सीखेंगे। बहुत ही आसान बुनाई है और बहुत प्यारी लगती है। ये देखिए इसका राइट साइड है, इसका देखिए रॉन्ग साइड है और डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लगता है। इसे आप लेडीज़ कार्डिगन में बना सकते हैं, जेंट्स स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में, टॉप में, स्टॉल में, किसी में भी बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा लगता है और इसे आप दो कलर में बना सकते हैं या फिर आप इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड इस डिज़ाइन को बनाते हैं और इसके फंदों का हिसाब लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमें इस डिज़ाइन को बनाने के लिए छः के मल्टीपल से फंदे लेने हैं और तीन फंदे हमें इसमें एक्स्ट्रा रखने हैं। तो आप किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को बनाएं, छः के मल्टीपल से फंदे डालें, तीन फंदे एक्स्ट्रा रखें और दो सिलाई का हमारा ये बुनाई का डिज़ाइन है और चार सिलाई में कंप्लीट होगा। दो सिलाई के बाद डिज़ाइन की जगह भी चेंज होगी और कलर भी चेंज हो जाएगा। और ये डिज़ाइन हमारा देखिए रॉन्ग साइड से शुरू होता है, रॉन्ग साइड से ही हम इसमें कलर को चेंज करते हैं। तो चलिए फ्रेंड इस डिज़ाइन को बनाते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने छः के मल्टीपल से फंदे लिए, तीन फंदे इसमें एक्स्ट्रा रखे, तो टोटल हमारे ये इक्कीस फंदे हैं, यानी कि ट्वेंटी वन। आप देखिए ध्यान से देखिएगा, ये देखिए दो फंदे हम इसमें बुन लेंगे, एक फंदा हमारा स्टिच का और एक हमारा फंदा डिज़ाइन का। ये दो फंदे हमने सिंपल बुन लिए। आप देखिए पांच फंदे हम नीडल पर दो बार धागा लपेटते हुए बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए एक फंदा हमने स्टिच का बुना, एक फंदा सिंपल बुना और पांच फंदे डबल धागे के साथ। तो यहाँ से यहाँ तक हमारा यही छह फंदे का डिज़ाइन रिपीट होगा। देखिए एक फंदा सिंपल बुनेंगे, अब पांच फंदे हम ऐसे दो बार धागा लपेटते हुए बुनेंगे। देखिए अब एक फंदा बुनेंगे, फिर से पांच फंदे हम दो बार नीडल पर धागा लपेटते हुए बुनेंगे। ये देखिए एक फंदा हम डिज़ाइन को सेट करने के लिए और एक फंदा हम स्टिच का ये बुन लेंगे। तो ये देखिए सिलाई कंप्लीट हो गई। आ जाते हैं राइट साइड में। अब देखिए एक फंदा हम स्टिच का बुनेंगे, एक फंदा बुनेंगे, यानी कि दो फंदे हमने ये बुन लिए। अब इन पांच फंदों को हम खोल लेंगे। देखिए और ये पांच फंदे ऐसे नीडल पर लेते हुए देखिए पांच फंदों में से हम पांच फंदे बनाएंगे। तो देखिए ऐसे थोड़ा सा लूज रखेंगे इस फंदे को खींचते हुए, धागा नीडल पर लेंगे, फिर से इन फंदों में से बुनेंगे। ये देखिए फिर से धागा नीडल पर लेंगे, फिर से एक बार बुनेंगे। तो ये हमारे देखिए पांच फंदों में से पांच फंदे बन गए। अब एक फंदा सिंपल बुन लेंगे। अब फिर से पांच फंदे खोल लेंगे। ये देखिए और ये पांच फंदों में से हम पांच फंदे बना लेंगे। ये देखिए एक फंदा बुनेंगे, फिर से पांच फंदे खोल लेंगे और एक साथ ऐसे नीडल पर लेते हुए पांच फंदों में से पांच फंदे बनाएंगे। ये देखिए अब लास्ट के दो फंदे इन्हें बुन लेंगे। अब देखिए हमारा ये डिज़ाइन यहीं पर कंप्लीट हो गया। अब डिज़ाइन की जगह चेंज करेंगे तो उसके लिए देखिए ध्यान से देखिएगा। अब हमें यहाँ पर डिज़ाइन बनाना है तो देखिए अब हम यहाँ पर कलर भी चेंज कर देंगे। तो पांच फंदे हम देखिए यहाँ पर ये फर्स्ट वाले कलर से बुनेंगे, सिंपल बुन लेंगे पांच फंदे। ये देखिए अब देखिए पांच फंदे हमने बुन लिए। अब पांच फंदे नीडल पर दो बार ऐसे धागा लपेटते हुए बुनेंगे। ये देखिए अब एक फंदा सिंपल बुनेंगे, फिर से पांच फंदे नीडल पर दो बार धागा लपेटते हुए बुनेंगे। अब लास्ट के पांच फंदे सिंपल बुन लेंगे। ये देखिए अब पांच फंदे बुनेंगे। देखिए अब पांच फंदों को इनको खोल लेंगे। देखिए अब पांचों को एक साथ लेते हुए पांच फंदों में से पांच फंदे बना लेंगे। देखिए एक बार बुनेंगे, नीडल पर ऐसे धागे को लेंगे, फिर से नीडल पर धागे को लेंगे और ये बुन लेंगे। तो ये पांच फंदे हमारे बन गए। एक फंदा बुनेंगे, फिर से पांच फंदों को खोल लेंगे और ये पांचों फंदे नीडल पर एक साथ लेते हुए पांच फंदों में से पांच फंदे बना लेंगे। ये देखिए अब पांच फंदे बुनेंगे।
तो यहाँ पर देखिए ये सिलाई भी कंप्लीट हो गई और हमारा पैटर्न भी यहाँ पर इस तरह से कंप्लीट हो गया। फिर से फर्स्ट रो से कैसे डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे एक बार देख लीजिए आप। देखिए दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा हमारा स्टिच का, एक डिज़ाइन का। अब पांच फंदे नीडल पर दो बार धागा लपेटते हुए बुनेंगे। अब एक फंदा बुन लेंगे, फिर से पांच फंदे नीडल पर दो बार धागा लपेटते हुए बुनेंगे। एक फंदा बुनेंगे, फिर से पांच फंदे ऐसे ही बुनेंगे नीडल पर दो बार धागा लपेटते हुए। और लास्ट के दो फंदे बुन लेंगे। तो देखिए सिलाई कंप्लीट हो गई और हमारा डिज़ाइन देखिए कितना प्यारा सा फ्लावर वाला हमारा डिज़ाइन बनाया, बहुत ही सिंपल तरीके से, और ये बहुत जल्दी बढ़ भी जाता है। देखिए दो ही सिलाई इसकी हमारी काफ़ी चौड़ी दिखाई देती हैं इसमें। तो ये डिज़ाइन आप इजीली बना सकते हैं और मल्टी कलर में ही बना सकते हैं। तो देखिए बहुत ही प्यारा लगता है डिज़ाइन बनने के बाद इस तरह से। देखिए तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक दें कि आपको कैसा लगा। अगर आपको मेरे डिज़ाइन पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।